Good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। भू राजस्व विभाग भर्ती बिहार से Upcoming Vacancy की बात हो रही है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि करीब सैंतीस सौ अड़तीस कंप्यूटर ऑपरेटर की वैकेंसी है। ये Upcoming Vacancy है। कब तक वैकेंसी ली जाएगी, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आपका यहाँ पे, और ये वैकेंसी सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे कि Beltron के माध्यम से होने जा रही है। तो अब यहाँ पे सबसे पहला सवाल ये उठता है कि क्या Beltron के उन सभी छात्रों को मौका मिलेगा जो कि पहले से ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं? जी हाँ, करीब साढ़े सात से आठ हजार ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि इसका एग्जाम देकर बैठे हुए हैं, जिनको कि अभी तक ज्वाइनिंग नहीं दी गई है। या फिर यहाँ पे ये वैकेंसी राजस्व विभाग की तरफ से जो निकाली जाने वाली है, इसकी नई नियुक्तियां सैंतीस सौ अड़तीस पदों की फिर से लेगा Beltron, इनका फिर से टेस्ट लेगा। इन सब के बारे में सारा डिटेल देंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों हम लेकर चलते हैं आपको इन सब के अपडेट पे, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों बिहार दरोगा से रिगार्डिंग एक अपडेट मैंने जो कि अभी आपको दोपहर में दिया था, इस वीडियो को देख लीजिएगा। और ईपीएफओ का यहाँ पर एग्जाम डेट घोषित कर दिया गया है, तो जो छात्र इसका फॉर्म भरा है भाई उसको शेयर भी कर दीजिएगा तो अच्छी बात है। बिहार में एसटीईटी परीक्षा को लेकर क्या घमासान चल रहा है, रोज सुबह इसका अपडेट पाने के लिए प्लीज चैनल को ट्यून कर लीजिएगा यहाँ पर सब्सक्राइब करके। दोस्तों आज की खबर प्रभात से एक अपडेट आई। ये अपडेट एक्चुअली मैंने पहले भी आपको दे रखा है कंप्यूटर ऑपरेटर की वैकेंसी को लेकर। जी हाँ दोस्तों, सैंतीस सौ अड़तीस पदों की डेटा एंट्री ऑपरेटर और कंप्यूटर ऑपरेटर की ये नियुक्ति होने वाली है, प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। अब देखिए पटना से ये खबर निकली है और प्रभात खबर से राजस्व भूमि सुधार विभाग को लेकर सैंतीस सौ अड़तीस डेटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली की प्रक्रिया चरणबद्ध तरीके से शुरू कर दी गई है। अब यहाँ पे शुरू हो चुका है ये प्रोसेस, ये बताया जा रहा है। विभाग के अपर मुख्य सचिव मिस्टर विवेक कुमार सिंह का कहना है कि इस संबंध में परिमाप निदेशालय को आदेश जारी किया गया कि यह ऑपरेटर अंचलों में, जी हाँ दोस्तों, बने जितने भी मॉडर्न रिकॉर्ड रूम है, यानी कि आधुनिक अभिलेखागार है, आदि स्थानों पर बहाल किए जाएंगे। ये इनकी बहाली अभी प्रक्रिया शुरू होगी। देखिए आज़ादी के वर्षगांठ के मौके पर यानी कि 15 अगस्त को, जी हाँ दोस्तों, 121 अंचलों में मॉडर्न रिकॉर्ड रूम का शुभारंभ करने के लक्ष्य रखा गया है। राज्य भर में प्रत्येक अंचल में, देखिए अंचल में ये वैकेंसी है सारी, ठीक है, तो 534 अंचल हैं, इसमें मॉडर्न रिकॉर्ड रूम बनाया गया है। और आपको बता दें कि इसमें राजस्व एवं भूमि संबंधी सभी दस्तावेज रखे जाएंगे। इनके संचालन के लिए करीब सैंतीस सौ अड़तीस।
Data entry operator की जरूरत होगी और 15 अगस्त से लेकर यहाँ पर 121 अंचलों के अभिलेखागार का अपना काम शुरू कर देगी, यानी कि प्रोसेस भी शुरू हो जाएगा। सिलेक्शन कब लिया जाएगा भाई, आप अब तो टाइम भी नहीं है। यहाँ पर हमारे पास अगर देखा जाए तो अगर इस हफ्ते में यानी कि जून के लास्ट वीक में ये नोटिफिकेशन आता है तब तो जाके ये नई वैकेंसीज का अपडेट एक महीने में कंप्लीट होगा। अगर वो एक महीने में कंप्लीट लेते हैं तो 15 अगस्त को इनकी ज्वाइनिंग होगी। जैसा कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि 15 अगस्त से 121 अंचलों में अभिलेखागार अपना काम शुरू कर देंगे, यानी कि इनकी ज्वाइनिंग हो चुकी रहेगी 15 अगस्त तक, तभी तो ये काम शुरू कर देंगे। अभी हम यहाँ पे दोस्तों इन 121 अंचलों के लिए अगर बात करें तो प्रति अंचल में चार कंप्यूटर ऑपरेटर की बहाली अब बहाली जो है beltron के माध्यम से कराई जाएगी। तो मैंने आपको क्या बोला, beltron के माध्यम से। अब यहाँ पे फैक्ट ये होता है कि क्या beltron उन छात्रों को मौका देगा जो छात्र पहले से ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं, या फिर ये नई वैकेंसी होगी। अब ये जो मामला है ये beltron ही क्लियर कर सकता है। अब यहाँ पे दोस्तों इस बहाली को लेकर 15 अगस्त से पहले पूरा कराने का समय सीमा निर्धारित कर दिया गया है, यानी कि डेट भी फाइनल है, जैसा कि यहाँ पे हर बार होता है बिहार के Upcoming Vacancies के साथ, डेट ऑलरेडी पहले से डिसाइड रहता है, लेकिन जब डेट आता है तो सब कुछ वहाँ पे चीज़ें समाप्त हो जाती हैं और ये चीज़ें पेपर के माध्यम से पेपर में ही रह जाती है। आपको बताना चाहेंगे इससे पहले पूरा कराने का सीमा निर्धारित तो कर दिया गया है, लेकिन अंचलों में उपकरणों के खरीद के लिए यहाँ पे सोलह लाख दस हजार रुपये की दर से जिला पदाधिकारियों को पहले ही पैसा भेजा जा चुका है। तो 16 लाख का रकम आ चुका है दोस्तों हर अंचल के लिए यहाँ पे। और यहाँ पे दोस्तों 121 अंचलों में उपकरण जो कि स्थापित हो गए और सुपौल की तैयारी को देखते हुए यहाँ 15 जुलाई से आधुनिक अभिलेखागार की शुरुआत करने का भी कह दिया गया। तो देखिए एक जिला यहाँ पे सुपौल है जो कि तैयार है, इनकी तैयारी शुरू है और तैयारी यहाँ पे हो चुकी है, अभिलेखागार की शुरुआत करने के लिए यहाँ पे कहा जा चुका है। अब बात उठेगी दोस्तों की नई नियुक्तियों की। अगर ये वैकेंसी नहीं होती है तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा? तो जैसा कि 2019 में वैकेंसी निकाली गई थी, beltron ने उसका सिलेक्शन लिया था, तो उसके माध्यम से अगर जाने हम तो बारहवीं पास होना ज़रूरी है आपका, और साथ में कंप्यूटर का नॉलेज होना ज़रूरी है। अब कंप्यूटर में नॉलेज दो तरीके से होंगे, या तो आपको एमएस ऑफिस का ज्ञान संपूर्ण होना चाहिए, टैली पे ध्यान होना चाहिए, या फिर आप अगर एक कंप्यूटर ऑपरेटर हैं यानी कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का नॉलेज रखते हैं, then you can also apply for the post. क्योंकि कंप्यूटर ऑपरेटर और data entry operator में बहुत अंतर है। कंप्यूटर ऑपरेटर वो जो होते हैं जो कि सॉफ्टवेयर और आपका हार्डवेयर दोनों की देखरेख कर सके, और data entry operator यानी कि आपको सिर्फ और सिर्फ बैठकर अपना काम इनपुट करना है यानी डालना है यहाँ पे, तो उसके लिए एमएस ऑफिस की जानकारी आपकी होनी चाहिए। तो अगर यहाँ से वैकेंसी होती है तो ये आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कि सिलेबस हमारा जो है बारहवीं पास का होगा यहाँ पे, और कोई भी अगर एग्ज़ाम होगा इसका, सपोज मान लीजिए कि देखिए अभी एक महीना समय है सिर्फ, अगर 15 अगस्त तक इनको ज्वाइनिंग देनी है तो अगर एग्ज़ाम लेते हैं ये लोग तो 15 अगस्त से पहले अगर एग्ज़ाम लेंगे तो सिर्फ और सिर्फ, जैसे कि beltron पिछली बार एग्ज़ाम ली थी आप लोग का, 60 क्वेश्चन दिया था वहाँ पे, कंप्यूटर का सिर्फ था वो क्वेश्चन और कंप्यूटर से ही रिलेटेड था। तो अगर आपका यहाँ पे चयन होता है, इस प्रक्रिया में लेकर जाती है ये beltron कि भू राजस्व विभाग में ये जो भर्ती निकाली जा रही, निकाली गई है सैंतीस सौ अड़तीस पदों के लिए, और इसका टेस्ट होगा तो 60 क्वेश्चन यहाँ भी आपके होंगे, जो कि beltron अक्सर अपने एग्जाम में इसका टेस्ट लेती है। अगर आप यहाँ से सेलेक्ट होते हैं तो आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाकर आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। सिंपल सा यही प्रोसेस होगा यहाँ पे अगर नई वैकेंसी निकाली गई तो। अब यहाँ पे एज क्राइटेरिया की बात कर लें तो भाई बिहार में जो भी वैकेंसीज निकाली जा रही हैं उनको यहाँ पे सरकार ने पहले ही बोल रखा है कि सैंतीस साल तक जनरल कैटेगरी का एज क्राइटेरिया होना चाहिए। अदर कैटेगरी में जो छात्र या छात्राएं हैं उनको रिलैक्सेशन दिया जाएगा as for the government rule. जी हाँ, अगर वो बिहार से हैं अनुसूचित जाति जनजाति में तो उनको भी रिलैक्सेशन दिएगा, महिला वर्ग से हैं तो भी उनको रिलैक्सेशन मिलेगा ही मिलेगा। तो एज का तो कोई टेंशन है नहीं, लेकिन आपके पास नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर ऑपरेटर का या फिर एम एस ऑफिस का, ताकि आप इन सभी पदों के लिए अगर वैकेंसी निकलती है तो आप अप्लाई कर सकें और इसका टेस्ट दे सकें। ये तो बात हो गई यहाँ पे दोस्तों कि इनका टेस्ट होगा, नई वैकेंसी ली जाएगी। अगर यहाँ पे नहीं ली गई तो उन छात्रों के लिए सुनहरा अवसर है। जी हाँ, उन छात्रों के लिए सुनहरा अवसर है जो छात्र यहाँ पर, जी हाँ, जिन्होंने सिलेक्शन ऑलरेडी अपना ले रखा है। जी हाँ, beltron के माध्यम से करीब साढ़े सात से आठ हज़ार ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका सिलेक्शन हो रखा है, उनको भी यहाँ पे नौकरी मिल सकती है। तो ये छोटे से वीडियो के माध्यम से मैंने आपको वो सारे डिटेल दिए हैं, लेकिन ये जो नियुक्ति है आपकी राजस्व भूमि सुधार विभाग को लेकर है और ये सैंतीस सौ अड़तीस पदों की वैकेंसी है। और डेट beltron क्या करती है, आउटसोर्सिंग करती है। इनके पास इनके एम्प्लॉय हैं, ये एम्प्लॉय का टेस्ट लेकर रखी हुई है, इनको बोला है, आश्वासन दिया गया है कि आपकी नौकरियां पक्की की जाएंगी, लेकिन यहाँ पे बिहार सरकार किसी भी विभाग में नई नौकरी नहीं निकाल रही है, इसलिए आप सभी छात्रों को और इंतज़ार करना पड़ रहा है। तो अब यहाँ पे राजस्व विभाग में वैकेंसी निकली है, तो पहले मेरे ख्याल से मौका आपको देना चाहिए। उसके बाद सैंतीस सौ अड़तीस पदों की वैकेंसी के बाद अगर किसी डिपार्टमेंट में अपडेट होता है तो नई वैकेंसी की प्रक्रिया लेकर यहाँ पे और भी नियुक्ति करी जा सकती है, ऐसा मानना है। अगर ऐसा होता है तो ठीक है, नहीं तो बाकी चरणबद्ध तरीके से ये प्रक्रिया बोली गई है करने के लिए, तो हो सकता है कि ये बिहार की नई Upcoming Vacancy हो जो कि 15 अगस्त तक इसको ख़त्म किया जाए।
पंद्रह अगस्त तक ज्वाइनिंग दिया जाए और उनको काम पे लगा दिया जाए। और ये हमारे देश के एक, एक सौ इक्कीस, जी हाँ, एक सौ इक्कीस अंचलों में इस वर्षगांठ पर एक अच्छा अपडेट मिलने की संभावनाएं जताई जा रही है। तो खैर ये तो न्यूज़ के माध्यम से है, अपडेट किया गया है। ऑफिशियल अपडेट जब तक नहीं आता है तब तक इस पर कोई विचार नहीं है और ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है हम लोगों को। और जैसे ही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाता है बिल्कुल इसके बारे में सारा डिटेल हम अपने चैनल के माध्यम से आपको पहुंचाएंगे। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।